एक बार एक परियों के देश में एक नन्ही राजकुमारी थी। जब सुबह वो सोकर उठती तो सीधा बगीचे में भागती और बगीचे के पेड़ पौधे, पेड़ पत्तियाँ सभी उसको देख के खुश हो जाते, पर वो तो तितलियों की दीवानी थी। वो तितलियों के पीछे भागती फिरती और उन्हें पकड़ने की कोशिश करती और उस तितलियाँ उसे खूब दौड़ाती। और एक दिन रंग बिरंगे पंखों वाली तितली को नहीं पकड़ पाई तो उदास हो गई। तो बगीचे के एक बड़े से फूल ने कहा कि नाराज़ मत हो नन्ही राजकुमारी, जैसे ही वो मुझ पर बैठेगी मैं उसे अपनी पंखुड़ियों में कैद कर लूँगा। ये सुन के राजकुमारी बहुत खुश हुई और जैसे ही वो रंग बिरंगी तितली उस फूल पर बैठी, वैसे ही उसने अपनी पंखुड़ियों में कैद कर लिया। पर राजकुमारी ने देखा कि तितली तो बेहद डरी हुई है और तितली फूल से कहा राजकुमारी ने कि फूल उस तितली को फौरन छोड़ दे। उसके बाद जैसे ही उस फूल में उस तितली को छोड़ा, वैसे ही वो खुश होकर उड़ी और सीधा बगीचे का एक चक्कर लगाया और आके राजकुमारी के हाथ पर बैठ गई। और और वो दोस्त बन गए। पर कभी तितली आकर राजकुमारी के गाल पर बैठती, कभी कंधे पर। इसलिए सारे फूल बगीचे के खुशी से खिल गए।